तो सेंटर आप मास का चार लेक्चर हो चुका है मीनी समझो फर्मूला समझो को सब्सक्राइब पिछले दो दिन से चल रहा है सेंटर आप मास ऑफ रिजीर बोडी उसमें एक ही लेक्चर कई बार देजिया हूं फिर से बता रहा हूं होमोजेनस बोडी जिसमें मास अनिफॉरमली डिस्ट्रिबूटेड है उसका पूर्फिंग बेर करवा जरू दिया हूं बट आपको पूर्फिंग कोई काम नहीं कि तुम फाइनल आपका एक्जाम यहीं मेंस का है फाइनल आपका इसाम मीट का है रटके मतला उसका पूर्फि पूर्फिंग का काम नहीं है फर्मुला याद रहे तो काम बढ़ जाएगा नन उनिफॉर्म आपको सीखना पढ़ेगा तो आज आप हम लोग आगे बढ़ते हैं प्हाइले क्लास के संध्याय के सेंटर अब मास किसको कहते हैं फिर प्लफिंग कि निकाला कैसे जाता था तो इसका वेलोसिटी मोसन का एक्सलरेशन मतलब उसका पूर्स लगाएगा तो इधर जाएगा उन सब के बारे में बार्चित करेंगे तो अभी तक तो आप सेंटर आफ मास निकालने का फरूला देखे थे अब उसी में वेलर सिटी जब निकालो के सेंटर आफ मास का तो वही सिस्टम है अगर दो बॉडी का सिस्टम होगा तो क्या था अगर दो बॉडी का हुआ तो बाई अगर दो सजादा का होगा था था है एक्सलेरेशन ऑफ इंटर आफ मास एंगे फिर मोमेंटम बॉडी का कैसे निकालते थे नाइफ में सीके एए इलेफ में सीके मोमेंटम बराबर क्या बटी बड़ी क्रों में पड़े मास लुडि से नहीं होगा वह मास का होना चाहिए और अगर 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 तो आज के बाद दो बॉडी का लोगे वह सेंटर अप मास पर चाहिए उसका शेंटर अकर अब सब्सक्राइब करने से पहले मोमेंटम बड़ाबर क्या करेंगे आज के बाद मास इंटू वेलोसिटी तो बताओ वह वेलोसिटी जो है वह सेंटर आप मास बोल रहे हो इस अब्जेट का मास 40 kg है तो तुमको मेंट सी और करना पड़ेगा तो इसका मास नहीं वह एक्षाली उसका सेंटर आप मास नहीं तो नहीं चलेगा ठीक है पोर्स बताओ आज के बाद पोर्स तो मास इंटू एक्सलेशन नाइन पर बहुत पर बातचित करेंगे तो फोड़ा लिख के रहो फिर मों बताता हूं क्या क्या इसमें होने वाला हुआ है चलो देखो दो कॉइंट मास यह कितना दिखना दो के यह किस तरब जा रहा है वो दोनों इस पीड भी दिया वाद में थ्री मीटर पर सेकंड है फाइन पर सों तक हम लोग इसका बता पारे थे पोजिशन मालू मोड़ा था तो इसका पोजिशन आप सेंटर और मास बता पारे आज क्या बता देंगा हम लोग इस पूरे सिस्टम का स्टेड भी बना देंगे बसर पे ये नहीं लिखा हुआ है और या दूर जा रही है नहीं लिखा हुआ है तो से साब से दो आठ स करका तो उससे के नहीं करेंगे पहला कीस में बेन एक आर मूबगी इल्सेल गरेक्षा दूसरा देयार मूविंग इन उपोजिट डारेक्षण हो जाएगा क्या क्या गीवन है मास्क तू के जी उसके स्पीड 3 मिनिटर पर सेकंड मास्क स्पीड पहले के स्पीड वेलोसिटी आप सेंटर आप मास्क M1 B1 तो 2 इंटो 3 प्लस M2 B2 डिवाइड वाइफ 1 प्लस M2 6 6 4.2 मीटर पर सेकंड और इसी का केस B का अलसर M1 तो 2 ही रह गया B3 रह गया M2 3 V2 माइनस 5 माइनस 5 वेलोसिटी आप सेंटर आप माइनस रहता है यह कोई मेंस गीट का कॉस्टन इस आप गाने के लिए तो तुमको इसको माइनस करना तो यह माइनस में तो इसको प्लस करतो तो यह तो पास समझाने के लिए ऐसे को संट में वेलोसिटी आप सेंटर आप माइनस इस टू इंटू 3 यह स्टेट लाइन वाली बात ची थे यह समझाने के लिए बात आपट लिखो एक और आशा पहले बना लू तू कॉइंट मासेज ऑफ टू केजी और वन केजी और मुवीं अलांग शेंट इस पीड्स पर सेंट नीज इस तू मीटर सेंट नीज और फाइव मीन अपर सेंट टेकां इस इस ट्री आप में अपरिक्स फीड्स पीड्स प्रस्टेड इस नाय। इंट आप है लेगा? 3-3 मिटर पर सेंट, अदूसरे का? 1-1-3 1-2-3 1-2 और यह अग опредम AG जिस wanna be को निखतेमcks कहा सकी जुब एगा भी यह पानल अस जह पासा पासा look पहले वाले काम सवाएगा 3 कर दोगे ना दूसरा लेका माइनस मीनिक को कहले मैंने फ़र्मुला को समझे फिर मिनिक समझाता हूँ तू के जी पार्टिकल है इसका वेलोसिटी दिया हुग है कि अधिकल आजारा है वह दिक्कत नहीं है अजके प्राव सेंटर आजाएगा समझ में सब कुछ लिख करके रखना लेकिन नहीं लिख कर रखोगे तो बस ऐसे कोर्शन बनाने से कोई पारजा नहीं है इस मेटर पर सकंड एम तू प्री वी टू अई कैप फ्लस शे चैप मेटर पर सकंड फेले अब लोग नितालें के वेलोसिटी अब अई नहीं है झाएगा झे बग से कोई तो ख्ल activation में चैप प्री गडर फेले शे का ग mandate को उक्ए उकार अगीन दो भनाने मी का फू प्लस को लिख कום माइनस 2 जेकर 3 आइकर 18 जेकर 5 इस इस डिवाइगर 16 जेकर 5 दो मेंटर पर सेट इना मोमेंटम नी कल नहीं मोमेंटम तोल मास इंटो वेलोजिकी और सेट था था पांच तो प्लस पांच इंट इससे और यह कैप इंगें था फाइंग इससे और कैप इच्टीजे काप इच्टीजे काप इचीमिटर लिए सेट पुरह रहे शृत एप लोगर को थे यहां लिए सब्सक्क्राइब को ही क्या कुए bethe Verdi 3J cap acceleration of center of mass उपर लिखा हुआ है vector form में ही M1 A1 M into 3 I cap plus 2M into 3J cap divided by M1 plus M2 M plus 2M this is 3M acceleration of center of mass कितना हो गे है 3M I cap 6M by 2I cap 2I cap 2I cap 2J cap 2J cap 2J cap 2J cap meter per लेकिन कोस्टन ऐसे X Y X Y X Y X Y X Y X Y 4 root 5 meter per second तो यह सब motion of center of mass पर आप लोग देख रहे तो लिख करके रहे तो जहां से chapter start निकालो center of mass निकालो center of mass निकालो center of mass निकालो center of mass निकालो तरीका बटाए तर इस पर कि आपनो पार्च दिन से chapter को बिल्डप किये अगर उसको vector form में एक बाग और अनिलाइस करेंगे तो किसी तरह से था है ना दो पार्टिकल था mass M1, M2 और origin देखो अपने पर डागिराम के देखो से यहां तका position vector किया था R1 vector और बताया गया था कि यह अगर system है कितने particle का system दिखे इसका center of mass बात हुआ था कहीं यहीं पर कहीं पर होगा यहां पर कहीं पर बात हुआ था कि यहां पर इसका center of mass जो हो होने का chance है है ना और इसका आप लोग बता रहे थी कि यह R vector कि यह discussion हुआ था कि यह जो R vector है यहीं से chapter स्टार्ट हुआ था पूरा बिल्डप के अभी यहीं लिखे था M1 R1 plus 2 R2 divided by M1 plus M2 यहीं होता ही है इसी पर आभी आप B लिखे इसी पर आप A लिखे इसी पर आप 2-3 जिन से question बना रहे है इसी को थोड़ा manipulate करके rigid body का center of mass निकाले है ना ना तो यह सब बात है थोड़ा सा इन सब बातों को एक बार और हम लोग करने वाले ठीक है तो एक बार और डिग्राम बनाओ जो रहा सा यह डिग्राम एक बार और बनाएंगे इस डिग्राम में इस center of mass को मिटा दे रहे है ठीक है तो यह वारा system है कितने बाटीकल गालगा जिसका ओरीजीन से पोजीशन में तर आरगो नाटू मालू हो बनाओ जल्दी जब भी डिग्राम बनाओ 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 और यह center of mass को हटाओ ठीक है और और पिछला चेप्टर पढ़े आप लोग पिछला मतलब कुछ दिन पहले ही पढ़े हैं फोर्स दो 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 हो सा 9th का 10th का 11th का 8th का chemistry का physics का biology का एक body system of particle इसमें दो ही particle है यह दोनों particle आपस में क्या लगाता है ग्राविटेशन फोर्स तो अभी पढ़े है ग्राविटेशन फोर्स नहीं होगा मैं क्या बोला एक system है system के अंदर दो ही particle है यह दोनों particle आपस में क्या लगाता है कौन्स अपोर्स कौन्स उसका नाम क्या है इंट्रमोलिकुलर फोर्स अपाट्रेक्शन है फोर्थ क्लास में पढ़े हो जैसे यह हाँ फोर्थी में था solid liquid gas का solid में इंट्रमोलिकुलर स्पेस कम होता है फोर्थी क्लाते पढ़ना था बोलने का अरे आपने बात निसे होंगे कोई ग्रेवी टेस्नल पोर्स तो यूनिवर्स में किसी पी दो बाटी क्यों कर दो उसका तो पिछला चाप्टर था यह system है इस system के अंदर दो पार्टिकल थींगी हो सकता है पचास थी हो सकता है लाखों करोडों हो जाएगा तो निखित वर्टी हो जाएगा तल पर सब्सक्राइब रहे थे एक system है इसके अंदर दो पार्टिकल है यह दोनों हमेशा आपस में क्या लगाएगा चलब लेकर फोर्टेशन सबस्क्राइब पर देखना इस पर फोर्स लगाएगा इंटर मॉलुकूल्र फोर्स अभर्टेशन और यह इस पर लगा इंटर- ओ्रक्राइब पर लगाता है इसका नाम लेते हैं इसका नाम अगर वन पार्टिकल माल लेते हैं इसका नाम टू तो इसका नाम टू और इसका नाम जाएगा है तो अब इसको नुन का थर्ड लॉग मोशन लगा सकते हैं Newton का थर्ड लॉग मोशन, every action has an equal and opposite reaction एक सिस्टम करना अगर दो ही पार्टिकल है बाहर से नहीं एक ही सिस्टम है दो बोड़ी वाला तो दोनों एक दूसरे पर इंटर्मोलेकुलर फोर्च पर ट्रैक्शन लगाता है जो कि न्यूटन के थर्ट लॉप मोचन के लाफ तर कैंसी लाउट हो जाता है इस एफ 1-2 और f 2-1 इसकी बाते जो है वो सेम है लेकिन लगाता जरूर है इंटर्मोलेकुलर फोर्च पर ट्रैक्शन डियाग्राम बना तरके सेट अप कर लो और यह हमारा सिस्टम है दो पार्टिकल आपन दिख लेना सिस्टम ऑफ टू पार्टिकल्स दाली के लुजनी करों दो पाणिकल्स चलगे तीन पर दस पर बीस पर पजास पर हजार पर दस अजार पर एक करोर पर अप्लीकेबल है बट पिछले थर्ड और फोर्थ क्लास से पर रहे हैं इस तीन से चार से पांच से ज्यादा हो गया तो उसको तुम सेंटर आप मास हैं कि एवरी एक्सन है जोन हो पर एक टरफ लोगहें तो फ फ फ सी यह वन प्लस फ तू लगा रहा है तू वदलब क्या हुआ लगा रहा है वो तुम अपने हिजान से मैनुपुलेट कर सकते हैं इसको प्रॉपिंग करके नुमेरिकल चार बढाला ने उससे फिजिक्स नहीं हो पाईगा वरियास इसको अन्रेस्टेंट करने का जोड़त है कि अधर कर लिए ठीक है तो अभी क्या है हमारे पास यह सिस्टम है यह सिस्टम है इसमें किता बाटिकल है इस सिस्टम में केवल और दोनों पाटिकल एक दूसरे पराभी लागा रहा है इंटन ओलेपिर और फोर्टापा ट्रेक्शन इसके वज़े कुछ भी नहीं होगा वो इसका फोर्स केंसे लागुड़ कर देगे यह इस तो पड़ोंगे अगला तो अब तो अगे देखे ना तक अगला रहा है नो क्या लगा रहा है तो पहले वाले पाटिकल्स में मानव एक क्सटैडबब्फोर्स लगा ठबानिया चले गा लिगते भी रहना और समस्टे भी और यह दूसरा बाले पर यह जटू है इस पर बहार से एक फोर्स लगा है F2, small F2, यह क्या है? यह external forces है चलेगा? अभी लिखना मदब देखो अब फोर्से लॉगफ मोशन के तरफ चलते हैं 9 पर जो पड़े हो और 11 पर जो पड़े हो तेक है? from Newton का 2nd log motion instantaneous rate of change of linear momentum अगर 1 का पुछूँ तो क्या होगा? क्या होगा? instantaneous rate of change of linear momentum बराबर क्या होता है? पोर्स होता है, तो 1 पर बोला जारा है, 1 पर 1 पर कौन का पोर्स लगा है? बताओ वर्स पर्स पार्डिकल पर, बताओ यह external वाला 1 तूनाइक 2 रूढल ह है वन पर लग रहा है यह internal वाला है इंटर्मोलिकुलर वाला यह वाला कैसा वाला यह वाला इक्स्टर्नल अभी लिखना बंकर देपर बताना ठीक है अब दूसरे वाले बढ़ी का instantaneous rate of change of linear momentum by applying external force कितना जाएगा और एक्टर फोर में चाहब कर दिख समें तो अब दोनों का जोड़ो इस दी बाइडी आफ प्लस पी टू कितना जाएगा और इन दोनों का जोड़ो अब 2 प्लस F1 कि यहाँपर इसको भी फिला रहे से लिख सकतें दी बाइडी आफ प्लस इस एक्स्टर्नल वाला बचागे वाला एक्स्टर्नल फॉर्स इस पोर्स एक्स्टर्ना लोगेश iris Block out of v falschm if लोग को मालू में क्या होता है मुवान इन्टो वीवर लास एंटू इस एफ एक्सटर्न इजा रादेरी निपर पुरा-पुरा तो आगे मुवाल देख लिवाई नीवा कि दिभाई डिटी बशिटी नीवाई पूलिसे अवन में वन्हों वेलो दिवाई गर्वां सब्सक्राइश उंटू टिछाएगा लास इसका दिवाई प्ली प्रिटी ए उसे द्यू पुर्टी आर्टी लिए अर्टी इस डिए अव अब देखो डिफ्रेंसेशन मोटा मोटी सबको आता है बाहर कब करते हो तो अंदर भी लिख सकते हैं मेरा मर्जी बाहर तुम तभी कर सकते हो जब वो अंदर रहा होता कॉंस्टेंट फॉर जैसा मेरा यह मास बाहर है मैं अंदर भी सकता काना अंदर को अंधर करते लिए कितना लिए घिए है पाईले से और या के विए अन्वाण फ्लस है ए टुर्स यां उप दी बाइडी एव को आरबन फ्लस लोगोज़ नेको लिखने हाच्टि दोब को यहां तक उप्के को होगे अब फोब डिपरेंसिशन एक बार दिफरेंसिशन डिफरेंसिशन डिफरेंसिशन इस सबसेल डिफरेंसिशन गए अधर क्या बचा हुआ थिस एंग फॉलास अरे समझें सब्सक्राइब यहां तक होगे पूरा जाए ठीक से यह फोल मैंने इसके बादे नहीं तक है अब वह दिद्रेशेशन वाला एक बार रूल है अपने से अंदर सब्सक्राइब करने है यह ऱुश् Barbara あलाउड नहीं है कि सब्सक्राइब करने हुए बार नो टॉटर में इन चलते आप है श्वेचे लाखने तो बोलो अंधार लिए र्लाव्क नरी में ौडली मनें अब थो रुदक्षण तो यह होगा मास इन्टू फलाना ठीक है यह कुछ है दी स्कूर बाई डी स्कूर इन्टू ब्रैके चैनल इस मास इंटू मत अब यह पुरा क्या है यह पुरा क्या है यह पुरा क्या है यह पुरा एक्सलेशन है करने कि यह पुरा मास इस पूर्स आइए मास इस पुरा एक्सलेशन है इस चीज़ को दो बार डिफ्रेंशियसन करके एक्सलेशन आथा सोचके बताने कुछ भी मत बोलता शोचकर करके किस चीज़ को दो बार डिफ्रेंशियसन करके एक्सलेशन आता है? मतलब डिश्प्रिस्मेंट जिसको कहते हूं पोजीशन है अर्य समझेंगे एक बार डिफ्रेंशियसन करके एक्सलेशन आता है? इस तरफ में किसका पोजीशन आपके एह इतना तुम समझे कि यह डिस्परैसमेंट ऐसे एक्सेलरेशन है अजितों करते हैं और जो और वेक्टर जो एक्च्वली में इसका में उसका महिंचूद कितना लाया यह उसका फॉर्मुला कितना रहे सब्सक्राइब करने यह फोर्स का पूरे सिस्टम पर एक्स्टर्नल फोर्स लगाए मास्क इसका हुआ टोटल एक्सलेरेशन किसका हुआ टोटल का अच्छे से समझना कि यहां पर एक्टर खाता हम जो समझ किया उसका सेंटर मास्क नहीं तो फिर बैट करके वीडियो और इस्टिट्ट से जब इंजनरी करते तो घर पाई बार पर पर अगल बगल वाला लोग था इसा को लिए कर रहा चुछ दिन के बाद वह रिकावर बैक हो जाता है अना मेडिकल वाले लोग 12 साल ड्रॉप में रहते हैं उन लोग का हो जाता है रिकावर 12 साल डॉप करते हैं 12 साल मेडिकल के लिए उनका फैमिली का बूद दो नहीं मजाग हसी उड़ता चितना उसका और हम लोग कोचिंग में अपना ही बचा लोग को हसते हैं जो मेरे पास यह नौवा चाल ड्रॉपाउट है मेरे पास तो पड़ता है और क्लास के सामने नहीं बोलते हैं मतलब क्लास यह मजाग लग लग अगर लग रहा है सबस्क्राइब है मेरे तो जल्दी वह उसी मजाग तुम्हारे पर जाने वाला है तो लोग बता ने हैं यह मास यह फॉर्स मास यह पूरा एक्सेलरेशन पहलारा तीजिए समझे दूसरा एक्सेलरेशन में ऐसे दोगर डिफेरेंसे पूरे का होता है इसका दिस्टेस्मेंट अब देखो यह पूरा फोर्स लगा दिए पूरा लगा दिए पूरे मास पर बड़ एक्सलेरेशन इसका हो रहा है जिसका पोजिशन कहां पर है जिसका पोजिशन इस संब्सक्राइब पर एक्सलेरेशन पूरा अगर फोर्स तुम पूरा लगा दिया हो मास अगर कंप्लीट का का दिए कर रहा हो तो एक्सलेरेशन के वाल सेंटर अफ मास का होता इसका मतलब है यह जो पॉइंट आ रहा है यह कोडिनेट अरगरा पोजिशन देखते इसका यह आर वेक्टर आता और यह आर वेक्टर का यह फोर्मुला आगे वो पॉइंट एंट वरी आज़ए दिएंटे रहेक्ट एंट अरगरूआज पॉइंट पॉर्मुला लगांगर्णूद का इसका पॉइंटर अपॉइंट अगरूएंट अगर्डू आगर्वाद्च वह आगर्धूद का तो ब्रस देखते अअंगर्स सिर्फ दूब कर सकते हैं चार पर कर सकते हैं चार पर कर सकते हैं उसके लिए हम लोग उसको फिर रिजिड बोडि एक तरीका आलाग है यसी अट्र आप मास इस सब्सक्राइब करने के लिए सिस्टम ऑफ टू पार्टिकल ये स्कूल में डेरिवेशन में आता है करना यह पर टी नहीं होगा यह जाएगा अभी फोट दर कॉंस्टेंट नहीं होगा यह दिफ्रेंसियेट हो जाएगा रवन वीवर में बदल जाएगा मस को सब्सक्राइब करने करना जाएगा आधब करने करने के लिए इसन पर मास के लिए फोर्स में निकालना पड़ेगा तो मास् टोर्ट लेना वे बड़ेट पर एक्स्टलेशन किसका लेना पड़ेगा सिर्फ सेंटर और मास का मोमेंटम अगर निकाना पड़ेगा अगी निकाने हो तो मास्टोटल ले लोगे बट वेलसे इसका निकाना पड़ेगा और यह जो कुर्पी है यह दो बोड़ी पर किताब में भी बोड़ी पर मिलेगा करवाया वाद जान बुछ करके क्योंकि करना है साइंस आज 100-200 सालों मतब जब से साइंस बहुत तेजी से आगे निकला रहे उसके बाब दूद हमारे पास इंटर मॉलीकुलर फोर्स का फॉर्मूला उसका साइंस का कॉल्चर पर मार्टास अभी नहीं है तो फिर उसका इंटर मॉलीकुलर फोर्स कैसे एक दूसरे इसलिए पूर्फिल का हिसाब दो बाड़ी पर किया गया है बट बताया गया है तुम पर लगा सकते हो चार पर लगा सकते हो और ज्यादा दूर आओ तो इससे नहीं बन पाएगा मतलब अगर एक सिस्टम में बहुत सारा पार्टिकल हो गया तो एक्शुली में वो के लिए हेट्रोजेनियास का सेंटर अगा तुम सीख लो कि वो आ सकता है यहां तक की होमोजेनस वाला भी आ सकता है बटना बार बता रहा हो हमोजेनस का आया तो वह तुम डिलाइग वैसे में नहीं करें तो मैं एक हमवक दिया था मैं तो आठ दस बोड़ी का लिखवाया वहाले चेटर में जेंगी है और मास उसमें यह सब कर रहें थे धमिन से च्री में अंधिकर कंड किया हुए है तो कल सी हमारा जिसन नहीं मेल को एक होब सब्सुर्द कर लोगा उसमें Cross product of vectors का काम पड़ेगा या तो मेरे वीडियो से या फिर आपके पाइज जो भी study material है उससे आप लोग कर उसमें क्रोणस product of vector का elemental knowledge जरूर लेकर कहेंगे पूरा rotational mechanics जरू